Lovely foodies, welcome to my channel D and D Dhaba.
आज हम बनाने जा रहे हैं बिल्कुल एमपी स्टाइल आलू पोहा। आलू पोहा मीन्स आलू डाल के ही पोहा नहीं बनाया जाता है, उसमें बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स भी डाले जाते हैं। तो चलिए इस चटपटी रेसिपी को कैसे बनाना है देख लेते हैं। Let's get started. यहाँ मैंने ले लिया है दो कप मोटा पोहा। मोटा पोहा मीन्स पोहे में दो तीन कैटेगरी आती है, तो जो मोटा जैसे आपको दिखे वही आलू पोहे में यूज़ किया जाता है। तो बस इसे साफ़ करने के बाद दो से तीन बार अच्छे से धो लें, यानी इसमें जितना भी काला पानी होगा उसे हल्के हाथों से धोएं, बहुत ज़्यादा रगड़ना नहीं है, नहीं तो जो पोहे हैं वो टूट जाएंगे। इस बात का आपको बस ध्यान रखना है। तो यहाँ मैंने पोहे को तीन बार धो लिया है। देखिए पोहा जब आप धो रहे हो तो फटाफट धोएं, नहीं तो पोहे में अगर ज़्यादा देर पानी भी हो जाएगा तो पोहा एकदम हलवा बन जाएगा। तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है पोहा धोते समय। पोहे को हम दस से पंद्रह मिनट के लिए भीगने के लिए छोड़ देते हैं ताकि पोहा एकदम फूल कर बढ़ जाए। तब तक हम अपने बाकी की तैयारी कर लेते हैं। पोहा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है कढ़ाई। आप चाहें तो पैन ले लें या फिर जो आपके पास अवेलेबल हो वो ले लें। फिर उसमें डाल लें कोई भी एडिबल ऑयल। यहाँ मैंने डाला है टू लेडल सनफ्लावर ऑयल। आप कोई भी ऑयल से पोहा बना सकते हैं। जैसे ही आपका ऑयल गर्म हो जाए आप डाल लें यहाँ पे वन टेबलस्पून राई और जीरा। यहाँ मेरे पास मिक्स करके रखा हुआ था वो मैंने यूज़ किया है। आपके पास अलग अलग हो तो वन टीस्पून राई और वन टीस्पून ही जीरा डाल लें। जैसे ही आपके राई और जीरा चटक जाएं आप डाल लें यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग, मतलब आपको जितनी भी मूंगफलियाँ पसंद हो उतनी आप यहाँ पे ऐड कर सकती हैं। सबसे पहले मूंगफली को पका लें, क्योंकि अगर हम मूंगफली आप बाद में डालेंगी तो मूंगफली कच्ची रह जाती है, इसलिए सबसे पहले आपको मूंगफली को डालकर पकाना है। जैसे ही आपकी दो मिनट में मूंगफली पक जाए आप डाल लें यहाँ पे सात से आठ हरी मिर्च। इसे मैंने बारीक काट के डाला है, आप चाहे तो मोटी मोटी भी डाल सकती हैं। फिर डाल लें थोड़ी सी कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता भी आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकती हैं। अब इन सभी को अच्छे से पकने दें। यहाँ मैंने ले लिया दो बड़े साइज़ के अनियन। अनियन को मैंने एकदम लंबे लंबे स्लाइसेस में काटा है। अगर आपको लंबे स्लाइसेस ना पसंद हो तो आप बारीक बारीक काट के इसमें डाल लें। अब प्याज को भी आप ट्रांसलूसेंट होने तक पका लें। तो ये देखिए प्याज को आपको बस इस स्टेज तक पकाना है। फिर हम यहाँ पे ऐड करेंगे दो मीडियम साइज़ के आलू। आलू को आप एकदम बारीक बारीक काट लें और फिर इसे दो से तीन बार अच्छे से धो लें। सारा पानी निकलने के बाद इसे इसमें डाल दें। प्याज और आलू को एक बार अच्छे से मिला लें। मिलाने के बाद आप डालें अपने स्वाद अनुसार नमक, जिससे आपके आलू जल्दी गल जाएं। फिर आप इसे ढक्कन लगाकर आलू को पकने दें। तो जब तक हमारे आलू पक रहे हैं हम देख लेते हैं हमारा पोहा कितने अच्छे से फूला है। तो ये देखिए पोहा इतने अच्छे से फूल कर बढ़ गया है और दाने भी एकदम खिले खिले दिख रहे हैं, टूटे नहीं हैं।
फिर डालना है आप थोड़ी सी कोरिएंडर लीव्स चॉप्ड की हुई। बस पहले कोरिएंडर लीव्स को अच्छे से धो लें, सुखा लें और फिर चॉप्ड कर लें। पानी ना जाने दें, इस बात का ध्यान रखें। अब हम अपनी कोरिएंडर लीव्स को सारे पोहे में अच्छे से हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। पोहा जब आप धो लेंगे तो आप देखेंगे थोड़े से गट्ठे गट्ठे बन जाते हैं, तो इसे एकदम हल्के हाथों से खोल लें ताकि जो पोहा है हमारा बनने के बाद एकदम खिला खिला नजर आए। तो ये देखिए दूसरी तरफ हमारे आलू भी सेवेंटी परसेंट तक लगभग पक ही चुके हैं। तो बस इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लें। अब हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी। तो यहाँ मैंने हल्दी ऐड की है हाफ टी स्पून, आप चाहें तो बढ़ा सकते हैं, लेकिन जो एमपी वाला पोहा रहता है ना उसका जो कलर होता है वो एकदम लाइट कलर रहता है हल्दी का, इसलिए मैंने हाफ टी स्पून ऐड की है। हल्दी को एक बार आलू में अच्छे से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद इसके बाद हम ऐड करेंगे अपने अकॉर्डिंग फ्रोज़न मटर। अगर आप सीजनल मटर डाल रही हैं तो आलू के साथ ही डाल लें ताकि जो आपके सीजनल मटर है वो उसी समय पक जाए, लेकिन जो फ्रोज़न मटर होते हैं वो काफ़ी सॉफ्ट होते हैं, तो मैंने इस टाइम डाला है। बस इसे भी अच्छे से मिक्स करने के बाद ढक दें। ढकने के बाद अब आपको सारी चीज़ें अच्छे से पका लेनी है। दो मिनट ही हुए हैं, हमारी सारी चीज़ें पक गई हैं। ये देखिए मैं एक बार इसे चला लेती हूँ और आपको दिखाती हूँ कि आलू हमारे कितने अच्छे से पक गए हैं। ये देखिए कितने अच्छे से टूट रहे हैं आलू। एक आलू मैं आपको उठाकर और ऐसे दबाकर भी दिखाती हूँ कि आलू बहुत अच्छे से पक गए हैं। बस इतने ही अच्छे से आलू आपके पकना चाहिए। हमारी सारी चीज़ें पककर रेडी है। तब हम इसमें ऐड करेंगे अपना पोहा। जैसे आप पोहा डाल लें इसे आप हल्के हाथों से अच्छे से मिक्स करते जाएं, बहुत ज़्यादा टाइट हाथों से ना करें, नहीं तो पोहा यहाँ पे भी टूट सकता है। तो एकदम हल्के हाथों से अच्छे से सारे पोहे को मिक्स कर लें। जैसे ही आपका पोहा अच्छे से मिक्स हो जाए आप इसे ढक कर दो मिनट तक और पका लें ताकि जो आपका पोहा है वो भी अच्छे से पककर रेडी हो जाए। ये लीजिए दो मिनट बाद हमारा तैयार है एमपी वाला मस्त वाला पोहा। ये देखिए कितना अच्छे से खिला खिला भी दिख रहा है। थोड़े से प्रिकॉशन आप लीजिए, आपका पोहा बिल्कुल टूटेगा भी नहीं, बिल्कुल खिला खिला भी दिखेगा और सॉफ्ट भी उतना ही बनेगा, ये मेरी गारंटी है। बस इसे दो मिनट अच्छे से ढककर पकाएंगे ना तो ये अंदर तक एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। तो चलिए इसे सर्व करते हैं। तैयार है हमारा एकदम ही चटपटा एमपी वाला पोहा। अब एमपी वाला पोहा बनाया है तो एकदम एमपी जैसे भी सर्व करना बनता है। तो इसे ढेर सारा कटे हुए प्याज से, सेव से और नींबू से। नींबू मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं था इसलिए मैंने नींबू को स्किप कर दिया। आपके पास होगा तो आप बिल्कुल डालिएगा और सर्व करते समय भी ऊपर से रखिएगा। तो ये है स्टाइल एमपी वाले पोहे की। आपको ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना और अगर पसंद आया हो तो इस रेसिपी को अपने किचन में एक बार ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट कर कर बताना कि आपको इसका टेस्ट कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।